आपने कई बार सोचा होगा कि चील क्यों अपनी ही चोंच तोड़ देती है? आईए इस रहस्य को समझते हैं. चील एक मार्क दर्शक पक्षी है, जिसकी चोंच अत्यधिक मजबूत होती है. लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह अपने जीवन के एक बिंदू पर अपनी चोंच तोड़ देती है? यह अनूठी प्रक्रिया शुरू होती है जब चील की चोंच इतनी बड़ी हो जाती है कि वह खाने पीने में असमर्थ हो जाती है. इस समस्या से निपटने के लिए चील एक चटान पर अपनी चोंच को पार बार ठोगती है जब तक वह नहीं तूट जाती है. इसके बाद चील कुछ समय के लिए अपने आपको चटानों तक सीमित कर देती है जब तक उसकी नई चोंच नहीं उठती है. इसके बाद चील अपनी नई जिन्दगी की ओर उड़ान भरती है इसलिए चील की यह कहानी हमें यह सिखाती है कि परिवर्तन जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है